स्वागत, वंदन, अभिनंदन। Be update in your life. जीवन में हमेशा कुछ नया सीखते रहिए और दूसरों से आगे रहिए। Today we are going to discuss mechanical properties. Mechanical properties BME का टॉपिक है और Mechanics का टॉपिक है और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का टॉपिक भी है। Physics में भी पूछा जाता है। चलिए समझते हैं Mechanical Properties को। क्या है मैकेनिकल प्रॉपर्टी, शुरुआत करते हैं हम। Mechanical Properties को डिफाइन करते हैं सबसे पहले। Physical properties of the material required to describe nature and behaviour of material under external loading are known as mechanical properties. जब किसी मटेरियल पर एक्सटर्नल फोर्स लगाया जाता है तब उसका प्रकृति और व्यवहार कैसा होगा, इसको डिस्क्राइब करने के लिए जिन फिजिकल प्रॉपर्टीज की, जिन वेरिएबल्स की आवश्यकता होती है उन्हें बोलते हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टी। उदाहरण के तौर पे अगर आप किसी मटेरियल की कटिंग करते हैं तो एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं तो उस समय वो आसानी से कट जाएगा कि आसानी से नहीं कटेगा। आप किसी चीज़ में कील ठोक रहे हैं, लकड़ी में कील ठोकना आसान है, पत्थर में कील ठोकना मुश्किल है। तो कील ठोक रहे हैं मतलब आप उस पर एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं, तो उसका व्यवहार कैसा होगा, कील आसानी से पेनिट्रेट कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी। आप हथौड़ा मार रहे हैं तो कांच का गिलास टूट जाएगा, ईंट टूटेगी, पत्थर टूटेगा कि नहीं टूटेगा। एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं तो एक्सटर्नल फोर्स लगाने पर किसी मटेरियल के व्यवहार प्रकृति की व्याख्या करने के लिए जिन फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की आवश्यकता होती है उन्हें बोलते हैं मैकेनिकल प्रॉपर्टी। Mechanical Properties में हम सबसे पहला टर्म आपके सामने इंट्रोड्यूस करते हैं, वो है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ क्या है? It is the property of material due to which it resist external load is known as strength. किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण ये एक्सटर्नल लोड का विरोध करता है, जो जितना ज़्यादा विरोध करेगा उसकी स्ट्रेंथ उतनी होगी। आपने हथौड़ा मारा एक पत्थर में और एक मारा आपने ग्लास में, तो ग्लास ज़्यादा विरोध करेगा पत्थर ज़्यादा विरोध करेगा? पत्थर ज़्यादा विरोध करेगा, नेचुरल सी बात है, तो पत्थर की स्ट्रेंथ ज़्यादा है। वही आपने हथौड़ा मारा किसमें? लोहे में, तो लोहा और ज़्यादा विरोध करेगा, मतलब लोहे को आप नहीं तोड़ पाएंगे, कांच का ग्लास टूट जाएगा, तो लोहे की स्ट्रेंथ और ज़्यादा होगी। तो स्ट्रेंथ क्या है? किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी है जिसके कारण वो एक्सटर्नल लोडिंग को रजिस्ट करता है। अब आ रहा है आपके सामने टर्म इलास्टिसिटी। भाई इलास्टिसिटी को बड़े ध्यान से समझ लेना। इलास्टिसिटी इलेवन क्लास की Physics में पूरा चैप्टर है इसके बारे में डिटेल से। इलास्टिसिटी किसी it is the property of material by virtue of which it regains its original shape and size after removal of external load. Steel is more elastic than rubber. किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण एक्सटर्नल फोर्स को हटाने पर ये अपना ओरिजिनल शेप एंड साइज पुनः प्राप्त कर लेता है। उदाहरण से लेते हैं, आपने एक स्प्रिंग पे फोर्स लगाया, आपने उसे खींचा थोड़ा सा, जो स्प्रिंग पेन की उसकी बात नहीं कर रहे हैं, बड़ी स्प्रिंग की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा खींचा आपने उसे छोड़ दिया तो अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में लौट जाएगी। जो, आ, माताएं बहनें हेयर बैंड यूज़ करती हैं, हेयर बैंड पे उन्होंने इसको थोड़ा खींचा और छोड़ दिया तो अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में वापस लौट जाएगी। ये प्रॉपर्टी है इलास्टिसिटी। किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण वो अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में को पुनः प्राप्त कर लेता है जब उससे एक्सटर्नल फोर्स हटा दिया जाए, तो इसको हम बोलते हैं, इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं इलास्टिसिटी। अब यहाँ लिखा हुआ है steel is more elastic than rubber. कुछ लोगों को लगता है कि रबर ज़्यादा इलास्टिक है, जो ज़्यादा खिंच जाता है वो ज़्यादा इलास्टिक नहीं होता।
जो कम खिंचता है वो ज़्यादा इलास्टिक होता है, जो कम खिंचेगा वो अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में वापस आ जाएगा। और रबर क्यों इलास्टिक है कम, इसको समझ लें। आपके घर में आपकी मम्मी या भाभी या आपकी वाइफ जब यूज़ करती होंगी या दीदी यूज़ करती होंगी रबड़ को हेयर बैंड में, तो वो रबड़ धीरे धीरे खिंचते खिंचते क्या होता है, उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है। वो अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में कभी नहीं लौटता, वो इतना ढीला हो जाता है कि एक दिन उसको फेंकना पड़ता है, डिस्कार्ड करना पड़ता है। मतलब ओरिजिनल शेप एंड साइज में लौट ही नहीं पाता वो। लेकिन जो स्प्रिंग लगे रहते हैं आपकी गाड़ी में, सॉकर में जो लगे रहते हैं, वो बार बार अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में लौटते रहते हैं। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि रबर की इलास्टिसिटी कम है, जो ज़्यादा खिंचता है उसकी इलास्टिसिटी कम है, जो कम खिंचता है उसकी इलास्टिसिटी ज़्यादा है। ये कंसेप्ट आप दुरुस्त कर लेना। अगला टर्म है plasticity. It is the property of material by virtue of which permanent deformation, स्थायी विकृति, takes even after removal of external force, provided that material was stressed beyond elastic limit. किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन हो जाता है, स्थायी रूप से विकृति उत्पन्न हो जाती है, जब उससे एक्सटर्नल फोर्स हटा दिया है तब भी। शर्त क्या है? Provided that material was stress beyond elastic limit. जो आपने स्ट्रेस लगाई है वो इलास्टिक लिमिट से ज़्यादा हो। हर मटेरियल में, जैसे आपने स्प्रिंग को खींचा, अगर आप स्प्रिंग को एक हद से ज़्यादा खींच देंगे तो उसमें परमानेंट विकृति आ जाएगी। तो अगर आप इस इलास्टिक लिमिट को पार कर जाते हैं तो उस समय मटेरियल पहुंच जाता है प्लास्टिक रेंज में, और उसमें होने वाली विकृति परमानेंट होती है, मतलब ओरिजिनल शेप एंड साइज को वो प्राप्त नहीं कर पाएगा। तो प्लास्टिसिटी कब होती है? जब आप इलास्टिक लिमिट से ज़्यादा फोर्स लगा देते हैं। इसका तात्पर्य क्या हुआ, अगर किसी मटेरियल में 100 न्यूटन फोर्स के अंदर वो अपने ओरिजिनल शेप एंड साइज में वापस लौट आता है, तो आपने लगा दिया 105, तो अब नहीं लौटेगा वो। 100 से कम लगाया, पंचानवे लगाया तो लौटाएगा, और 90 लगाया तो लौटाएगा। तो मतलब 100 उसकी इलास्टिक लिमिट है। इलास्टिक लिमिट को पार करने पे शुरू होती है प्लास्टिसिटी। तो प्लास्टिसिटी का प्लास्टिक से कोई संबंध नहीं है, प्लास्टिसिटी किसी मटेरियल की प्रॉपर्टी है जिसके कारण उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन होता है। अगली property hardness. It is the property of material by virtue of which it resist. किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण ये इन चीज़ों को रजिस्ट करता है। किसको करता है? इंडेंटेशन। इंडेंटेशन का मतलब है कि आप कभी चारपाई पे सोए हैं क्या, या पेन से आपने कभी लिखा होगा तो आपने देखा कि आपके अंगूठे में गड्ढा पड़ गया है। तो किसी चीज़ को दूसरी चीज़ के अगेंस्ट प्रेस करें तो वहाँ निशान छूट जाए। चारपाई पे आप सोते हैं और तो आप देखेंगे कि आपकी पीठ पे उसके निशान बन जाते हैं। तो वो क्या है, जो उसकी रस्सी है वो आपको इंडेंट करती है आपकी बॉडी को, तो उसके निशान बन जाते हैं। तो पेनिट्रेशन, पेनिट्रेशन का मतलब है चुभोना, किसी चीज़ को चुभा देते हैं। जैसे आप कील ठोक रहे हैं दीवार के अंदर या लकड़ी के अंदर, तो पेनिट्रेट कर रही है उसको। कटिंग, सब्जी काट रहे हैं आप, देखिए कि गाजर को काटना आसान है कि लौकी को काटना आसान है, टमाटर को काटना आसान है। गाजर को काटना मुश्किल है, किसकी तुलना में? टमाटर की तुलना में। इसका मतलब टमाटर कटिंग का कम विरोध करता है, तो टमाटर कम हार्ड है। वियर एंड टीयर, घिस जाना, जो आपकी सॉफ्ट चीज़ होगी वो जल्दी घिस जाएगी। पनीर को आप घिसेंगे तो पनीर जल्दी घिस जाएगी गाजर की तुलना में। जैसे आप पनीर को कई बार कद्दूकस करते हैं और गाजर को करते हैं तो पनीर को घिसना आसान होता है। क्यों होता है? क्योंकि पनीर की हार्डनेस कम है। स्क्रैचिंग, खुरचना, अब्रेजन, तो किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण ये indentation, penetration, cutting, wear and tear and scratching का अब्रेजन का विरोध करता है। जो ज़्यादा विरोध करता है वो ज़्यादा हार्ड होता है। जैसे हमने बताया कि गाजर को काटना, काटोगे और टमाटर को काटोगे तो गाजर ज़्यादा विरोध करेगा, तो इसका मतलब गाजर की हार्डनेस ज़्यादा है। इस हार्डनेस को लैब में नाप सकते हैं। इन्हें जनरली ब्रिनेल हार्डनेस नंबर के रूप में नापा जाता, मतलब मेजर एक्सप्रेस किया जाता है, इसकी यूनिट होती है हार्डनेस की, ब्रिनेल हार्डनेस नंबर। एक मशीन रहती है रॉकवेल हार्डनेस टेस्टिंग और ब्रिनेल हार्डनेस टेस्टिंग, उससे लैब में इसको मेजर भी कर सकते हैं। और दूसरा टर्म है टफनेस। कुछ लोग टफ और हार्ड को एक जैसा समझते हैं। जैसे आप बोलते हैं क्वेश्चन पेपर आपका बहुत टफ है यार, लाइफ का बहुत टफ फेज चल रहा है, या क्वेश्चन पेपर बहुत हार्ड है। लेकिन मैकेनिकल की भाषा में, Mechanics की भाषा में टफनेस का मतलब कुछ और होता है। क्या है? It is the ability of a material to absorb energy and plastically deform without fracturing. किसी मटेरियल की वो एबिलिटी जिसके कारण ये एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है और प्लास्टिकली डिफॉर्म हो जाता है बिना फ्रैक्चर के। In other words, toughness is also defined as the amount of energy per unit volume absorbed by a material before failure. कोई मटेरियल फेल होने से पहले इलास्टिक रेंज के अंदर कितनी एनर्जी स्टोर कर पाता है उसे हम बोलते हैं टफनेस। जो ज़्यादा एनर्जी स्टोर कर पाता है वो ज़्यादा टफ होता है, और जो कम कर पाता है वो कम टफ होता है। Ductility, it is the property of material by virtue of which it can deform continually under external tensile loading without rupture. अगर आप किसी मटेरियल को खींचते हैं, टेंसाइल फोर्स लगाते हैं, इसके लिए आप आई बटन क्लिक करके हमारा स्ट्रेस स्ट्रेन वाला वीडियो भी देख सकते हैं, वहाँ पे आपको टेंसाइल फोर्स के बारे में पता चल जाएगा। टेंसाइल लोडिंग करते हैं तो बिना टूटे बिना फैल हुए वो लगातार खिंचता चला जाए, लगातार डिफॉर्म होता चला जाए, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन होता चला जाए, उसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन होता चला जाए। It is ability of material to undergo considerable plastic deformations before to failure. Failure के पहले अगर किसी मटेरियल में कंसिडरेबल प्लास्टिक डिफॉर्मेशन होता चला जाए, जैसे आप आपने कई बार बचपन में आपकी मम्मी से आपने आटा लिया होगा, उसे खींचा होगा तो वो क्या टूट जाता है, और वहीं पे आप स्प्रिंग को खींचते हैं तो वो खींचती चली जाती है। It is generally express in percent elongation in length, length में कितना परसेंट एलोंगेशन हुआ है, और percentage reduction in cross section area. आप किसी को चीज़ को खींच रहे हैं तो उसकी लंबाई बढ़ेगी और क्रॉस सेक्शन एरिया घटेगा, तो जितनी लंबाई बढ़ेगी तो हम जब इसको नापते हैं तो परसेंटेज एलोंगेशन में नापते हैं या percentage reduction in cross section area में नापते हैं। Because of this property a material can be drawn into thin wires. Ductility के कारण किसी मटेरियल को हम थिन वायर्स में पतले पतले तार बना सकते हैं। अगली प्रॉपर्टी है brittleness. Lack of ductility, ductility का अभाव को हम बोलते हैं brittleness. When a material is subjected to external load, then how easily it gets fractured is an indication of brittleness. जब किसी मटेरियल पे एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं तो वो कितनी आसानी से फ्रैक्चर हो जाता है, टूट जाता है, ये उसकी ब्रिटलनेस को का एक इंडिकेशन है। जो जल्दी टूट जाएगा वो क्या होगा आपका ज़्यादा ब्रिटल होगा, जो देर से टूटेगा वो कम ब्रिटल होगा।
हथौड़ा वाला एग्जाम्पल दें, आप कांच में एक हथौड़ा मारिए और आप एक उसमें पत्थर में हथौड़ा मारिए तो आपका कांच जल्दी टूट जाएगा और पत्थर देर में फ्रैक्चर होगा। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि कांच की ब्रिटलनेस ज़्यादा है, पत्थर की ब्रिटलनेस कम है कांच की तुलना में। It is the property of material due to which it can withstand sudden loading और इम्पैक्ट लोडिंग। किसी मटेरियल की वो प्रॉपर्टी जिसके कारण ये सडन लोडिंग या इम्पैक्ट लोडिंग को विदस्टैंड कर पाए, ठीक, इट कैन नॉट, ठीक है। When load is applied on brittle material, when load is applied on a brittle material then it absorbs very less amount of energy. जब किसी ब्रिटल मटेरियल पर आप लोड लगाते हैं तो बहुत कम एनर्जी एब्जॉर्ब करता है वो, and get fractured without significant strain, और वो जल्दी से टूट जाता है बिना स्ट्रेन के, बिना खिंचाव के। We can say brittleness is lack of ductility. Brittleness क्या है? लैक ऑफ डक्टिलिटी। डक्टिलिटी के अभाव को भी ब्रिटलनेस कहते हैं। Brittleness of material depends on temperature. ये टेम्परेचर निर्भर करती है, कोई चीज़ गर्म करने पे जल्दी टूटती है और ठंडे में नहीं टूटती है उतनी जल्दी। अगली प्रॉपर्टी हमारी है malleability. It is a property of material due to which it gets deform plastically under compressive stress. इसके लिए कंप्रेसिव स्ट्रेस क्या होती है, टेंसाइल स्ट्रेस क्या होती है, आप आई बटन क्लिक करके हमारा स्ट्रेस स्ट्रेन वाला वीडियो भी देख सकते हैं। कोई मट, किसी मटेरियल पे जब कंप्रेसिव फोर्स लगाए जाते हैं तो वो प्लास्टिकली डिफॉर्म हो जाए जिस प्रॉपर्टी के कारण, उसको हम बोलते हैं malleability. How easily material can be flatten into thin sheets by hammering और rolling is an indication of malleability. कोई मटेरियल कितनी आसानी से पतली पतली सीटों में फ्लैटन हो जाता है जब उस पर हथौड़ा मारा जाता है, हैमरिंग की जाती है, रोलिंग की जाती है, ये उसकी मेलेबिलिटी को बताता है। This mechanical property is a measure of plasticity of material. ये प्लास्टिसिटी को बताता है। आपने हथौड़ा मारा तो फ्लैटन होगी, नहीं हुई तो नहीं होगी। जैसे आपने देखा होगा जो लोह पीटा वगैरह रहते हैं, जो खुरपी वगैरह बनाते हैं, वो क्या करते हैं, खुरपी वगैरह बनाने से पहले रेड हॉट कर लेते हैं मटेरियल को, फिर उस पर हथौड़ा मारते हैं। तो वो क्या करते हैं, मटेरियल पर डिपेंड करती है malleability. Malleability depends on temperature. Malleability of a material increase with the rise in temperature. गर्म करने के बाद ही आपने देखा होगा कि आप हंसिया को या इस तरह का कोई औजार बनवाने के लिए जाते हैं तो वो गर्म करने के बाद जो आपका फर्नेस रहता है उसके बाद हथौड़ा मारते हैं तो उसका शेप फ्लैटन हो जाता है आसानी से। वो फटीग मतलब होता है थकान। It is the property due to which weakening of material takes place under repeated loading और साइक्लिंग लोडिंग। किसी मटेरियल पर अगर रिपीटेड लोडिंग की जाती है, साइक्लिंग लोडिंग की जाती है, जैसे उदाहरण के तौर पे, उदाहरण के तौर पे कोई आपका रेलवे का वो है, पुल है, तो उस रेलवे के पुल पर रिपीटेड लोडिंग है कि भाई 24 घंटे बाद राजधानी निकलेगी, 22 घंटे बाद आपकी शताब्दी निकलेगी, तो रिपीटेड और साइक्लिंग लोडिंग होती है उस पर। When a body is subjected to repeated loading and applied load is greater than certain threshold value, और आपने जो लोड अप्लाई किया है वो थ्रेशोल्ड वैल्यू से ज़्यादा है but lower than ultimate tensile strength limit, लेकिन अल्टीमेट स्ट्रेंथ उससे कम है, अल्टीमेट को पार कर जाएगा तो टूट जाएगा ना। Microscopic cracks begin to form at the grain boundaries and interface, तो उसमें क्या है, छोटे छोटे क्रैक होना पैदा शुरू हो जाते हैं।
This crack propagates on a sudden and material get fracture. और वो क्रैक धीरे धीरे विकसित होते रहते हैं और किसी दिन अचानक से फेल हो जाते हैं। आप देखते हैं कि अचानक से आज पुल गिर गया। Square holes and sharp corners are the cause of stress concentration where fatigue cracks initiates. आपने देखा होगा कि हमारे घरों पे जो सेंटर टेबल रहती हैं या डाइनिंग टेबल रहती हैं, उनके कॉर्नर जो है वो शार्प नहीं रखे जाते हैं, राउंड रखे जाते हैं कि कॉर्नर पे स्ट्रेस कंसंट्रेशन जल्दी होगा कॉर्नर्स पे, या होल्स जो है वो स्क्वायर होल्स नहीं बनाए जाते हैं ज़्यादातर। कैसे बनाए जाते हैं? सर्कुलर होल बनाए जाते हैं, क्योंकि स्क्वायर होल्स में भी कॉर्नर है तो कॉर्नर पे स्ट्रेस कंसंट्रेशन होगा और वहाँ पे क्या होगा, क्रैक डेवलप होना शुरू हो जाएंगे, तो उनको अवॉइड किया जाता है। क्रीप, क्रीप मतलब धीरे धीरे किसी कोई मटेरियल फेल होता है ना, उसे बोलते हैं creep. Slow and progressive deformation of material under static loading, load कैसा हो हमारा, स्टैटिक हो, is known as creep. Creep becomes more severe, creep ज़्यादा तीव्र हो जाता है कब, for material in the areas of high temperature if expose for long time. अगर कोई मटेरियल लंबे समय तक एक्सपोज किया जाता है किसको, हाई टेम्परेचर को, तो वो धीरे धीरे उसमें डिफॉर्मेशन होता रहता है, उसे हम बोलते हैं creep. Stiffness, it is the measure of extent to which a material can resist an external load. कोई मटेरियल किस हद तक एक्सटर्नल लोड को रजिस्ट कर सकता है, ये बताता है उसकी स्टिफनेस। ज़्यादा कर सकता है तो ज़्यादा स्टिफनेस है, कम कर सकता है तो स्टिफनेस कम है। आपके सर स्ट्रेंथ जिसकी ज़्यादा उसकी स्टिफनेस ज़्यादा होगी, बिल्कुल होगी भाई। It is defined with the help of modulus of elasticity, जिसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी ज़्यादा है उसकी स्टिफनेस ज़्यादा है। It is also known as rigidity of material, इसे हम रिजिडिटी ऑफ मटेरियल भी कहते हैं। Thank you very much for watching this video. Please like, comment and share this video. You are also requested to subscribe this channel. If you have any query, then please write your question in the comment section. I will respond. Jai Hind, Jai Bharat.